Hi friends, स्वागत है आपका आपके अपने collegebook चैनल पर। तो आज के ये हमारा थर्ड पार्ट है quadratic equation के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ का। तो इससे पहले हम दो क्वेश्चन, दो वीडियो बना चुके हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं। ये हमारी लास्ट सीरीज़ इसका। तो आज हम देखते हैं हमारा इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन कि alpha and beta are root of the equation. ये आपको इक्वेशन दे दी और इसकी रूट दे दी अल्फा एंड बीटा। अब then find the equation whose root, यानी कि वो इक्वेशन हमें ज्ञात करनी है जिसकी रूट है हमारे पास ये कि Q upon L P minus alpha and Q upon P minus beta. हमें इन roots की quadratic equation को फाइंड करना है। अब उसके लिए अगर जब हमारे पास कुछ रूट गिवन हो, कोई भी quadratic equation है उसके अगर रूट गिवन है तो उस रूट से हम quadratic equation कैसे फाइंड कर सकते हैं। उसका फॉर्मूला होता है क्या, x square plus minus sum of root x plus product of roots equal zero. ये, ये स्ट्रक्चर होता है जब आपके पास गिवन हो roots और उस गिवन रूट से अगर हमें इक्वेशन बनानी हो क्वाड्रेटिक। तो देखो हमें इक्वेशन दे रखी है एक x square minus p x plus b equal zero और इसके रूट दे दिए क्या, अल्फा एंड बीटा। तो अल्फा एंड बीटा का अगर हम करें सम ऑफ रूट तो अल्फा प्लस बीटा होता है हमारा बी अपॉन ए। तो यहाँ पे बी की वैल्यू कितनी है पी और ए कितना है वन, तो ये आ जाएगा पी। अगर हम करें अल्फा इंटू बीटा तो कितनी है सी अपॉन ए होता है, ए वन है, सी कितना है बी, तो ये आ गया बी। ठीक है, अब हम उनसे निकालेंगे सम ऑफ रूट, तो Q upon P minus alpha plus Q upon P minus beta. अगर इसका हम एलसीएम लेते हैं तो ये हो जाएगा P minus alpha and P plus alpha, तो ये इंटू हो जाएगा इधर से, तो क्यू ये इससे इंटू ये इससे इंटू क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो P minus beta plus Q P minus alpha. इसको सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा Q P minus Q beta, उसको करेंगे तो plus Q P minus Q alpha, upon में करेंगे तो पी की power P square minus alpha P, sorry ये बीटा था ना, हाँ पी माइनस अल्फा और पी माइनस ये बीटा, P square minus P square minus alpha P, अब उसका करेंगे हम minus P beta minus plus alpha beta. तो इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास देखो टू है तो टू पी क्यू माइनस में से माइनस माइनस इसमें से हम कॉमन लेंगे, क्यू तो अंदर आ जाएगा अल्फा प्लस बीटा। ऐसे ही नीचे वाले से सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगा पी स्क्वेयर, इसमें से कॉमन क्या ले सकते हैं हम, पी माइनस पी हमने कॉमन लिया तो अंदर क्या बच गया अल्फा प्लस बीटा, और इधर है अल्फा प्लस बीटा। अब इन अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू हमें गिवन है तो वो क्या है पी, अल्फा प्लस बीटा है आपके पास पी, तो ये हो जाएगा two P Q minus Q P upon में यहाँ से है हमारे पास P square minus P Q and P P, तो पी स्क्वेयर और क्यू। अब देखो पी से पी कैंसिल आउट, यहाँ आपके पास क्या बचेगा, एक दो पी में से एक पी गया तो पी क्यू बच गया, अपॉन नीचे है क्यू तो क्यू से क्यू कैंसिल आउट क्या आ गया पी। तो जब इसका आपने किया सम ऑफ रूट, तो सम ऑफ रूट कितना आया क्यू, तो सम ऑफ roots आ गए हमारे पास कितना क्यू, नहीं सॉरी पी। अब हम क्या करेंगे प्रोडक्ट ऑफ रूट, तो जब हम प्रोडक्ट ऑफ रूट करेंगे तब देखते हैं इसकी क्या वैल्यू आती है। तो इसी का करेंगे हम प्रोडक्ट ऑफ रूट, तो क्या हो जाएगा इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तो सीधा क्यू स्क्वेयर, नीचे आपके क्या आ जाएगा इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो P minus alpha and P plus minus beta, ये हो जाएगा आपका क्यू स्क्वेयर अपॉन में P, P square minus alpha P minus alpha beta, alpha P and beta P and minus minus plus alpha beta. तो ये हो जाएगा क्यू स्क्वेयर अपॉन में है देखो पी स्क्वेयर, इसकी वैल्यू भी कितनी होती है, यहाँ से अगर हम कॉमन ले लें क्या पी, पी कॉमन लेंगे तो यहाँ चलो यहाँ से हम कॉमन ले माइनस का पी तो अंदर है alpha plus beta and plus alpha beta. तो देखो क्यू स्क्वेयर यहाँ है पी स्क्वेयर, इधर है पी, तो पी की अल्फा प्लस बीटा कितना की वैल्यू ऑलरेडी हमारे पास पी है, तो P P minus P square plus का क्यू अल्फा बीटा कितना है क्यू, तो पी से P cancel out, Q square upon Q, एक क्यू से क्यू कैंसिल आउट। तो प्रोडक्ट ऑफ roots कितना आया हमारे पास क्यू, और सम ऑफ roots कितना आया पी। तो इनकी वैल्यू रख देंगे हम क्वेश्चन के अंदर, इस इस फॉर्मेशन में रखेंगे तो X square minus P X और प्लस का क्यू इक्वल जीरो। तो ये वो इक्वेशन है जिसके रूट हैं क्या, ये दोनों जिसके रूट हैं वो इक्वेशन कौन सी है, ये हमारी। अब देखो उसमें बी की जगह क्या, यहाँ क्यू आ गया, बस वहाँ क्या था बी था।
अब हम देखेंगे हमारा क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। बी नहीं था, ये क्यों था, ध्यान रखना इसको क्यों, क्योंकि बी से तो फिर निकलेगा ही नहीं क्यों। तो ये इक्वेशन वापस से आपके पास आ गई। अगर हम वैसे भी ले अल्फा बीटा नहीं लेके अगर वो भी रूट ले तो वापस से हमारे पास ये इक्वेशन फिर से आ गई। अब देखते हैं सेकंड अगला क्वेश्चन। अगली इक्वेशन क्या दी है हमें, क्वेश्चन दे दी the root of the equation a square plus b x plus c बराबर zero, a square plus b x plus c बराबर जीरो। देन, देन दिया है are sine alpha and cos alpha, जिसके then sine alpha and cos alpha जिसके रूट हैं अल्फा बीटा न होके। Then prove that a square minus b square plus two a c, a prove that a square minus b square, a square minus b square plus two a c बराबर जीरो। अब देखो इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया है, वो quadratic equation दे दी और कहा इस quadratic equation की रूट है साइन अल्फा और कोस अल्फा। तो आपको प्रूफ करना है a square minus b square plus two a c बराबर क्या हो, जीरो हो। तो हम क्या करेंगे, हमें quadratic equation दे दी a x square plus b x plus c बराबर जीरो, ये जीरो दिया। अब इसके रूट है साइन अल्फा, अल्फा की वैल्यू कितनी दे दी साइन अल्फा एंड बीटा कितना दे दिया कोस अल्फा। अब हमें उसको प्रूफ करने के लिए पहले हम निकालेंगे अल्फा प्लस बीटा। तो अल्फा प्लस बीटा क्या हो जाएगा हमारा sine alpha plus cos alpha, जिसकी वैल्यू कितनी होती है माइनस बी अपॉन ए। ठीक है, हाँ, यहाँ से क्या आ जाएगी माइनस बी अपॉन ए। अब हम निकालेंगे sine alpha into cos alpha, जो क्या होता है सी अपॉन ए। अब हमारे पास इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड दो आ गई। इक्वेशन फर्स्ट जो आई है उसमें हम दोनों तरफ क्या कर देंगे, स्क्वायर करेंगे। तो ये हो जाएगा sine alpha plus cos alpha का square equal minus b upon a का स्क्वायर, दोनों तरफ स्क्वायर करने पर स्क्वायर रूट दोनों तरफ किया हमने स्क्वायर कर दिया। अब इसको खोलेंगे फॉर्मूले से तो हो जाएगा sine square alpha plus cos square alpha plus two sine alpha cos alpha equal में आ जाएगा b square upon a square. ये होता है हमारा ट्रिग्नोमेट्री फॉर्मूले से जिसकी वैल्यू क्या होती है वन, यानी कि अगर sine alpha plus cos alpha है वो होता है वन, तो इसको हम लिख देंगे one plus two sine alpha and cos alpha equal में क्या आ जाएगा बी स्क्वायर अपॉन ए, तो बी स्क्वायर अपॉन ए।
अब देखो two sine alpha, sine alpha cos alpha कितना है हमारे पास, सी अपॉन ए। तो इक्वेशन सेकंड से यहाँ से वैल्यू रख देंगे हम क्या, सी अपॉन ए। तो two c upon a equal b square a square. अब इन सबको उस साइड ले जाएंगे तो ये हो जाएगा हमारा b square upon a square minus two c upon a minus one बराबर जीरो। इसको हम एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा b square minus two a c minus a square बराबर जीरो। तो इसको हम, इसको हम उस फॉर्म में लाने के लिए क्या करेंगे, माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये हो जाएगा हमारा a square plus two a c minus b square बराबर जीरो। सेम टू सेम लिखने के लिए इसको हम कैसे लिख सकते हैं, a square minus b square plus two a b बराबर जीरो। ये चीज़ हमें प्रूफ करनी थी तो हमने प्रूफ कर दिया। ये था आपके दो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। तो quadratic equation की ये सीरीज आपकी यहाँ पे कंप्लीट हुई। और जो इसकी sri dharacharya formula या फिर फैक्टराइजेशन मेथड से जो क्वेश्चन होंगे उसके लिए मैं अलग से आपको वीडियो बना के लेके आऊँगी आप लोगों के लिए। तो आज का वीडियो अगर अच्छा लगा तो वही लाइक कर देना, शेयर कर देना, आप सब्सक्राइब करना और बेल आइकन सब को क्लिक करना ताकि नोटिफिकेशन आपको मिले। अगर आपको पीडीएफ चाहिए जो पे-, पेपर यहाँ पे अपलोड कर रखे हैं तो उनका आप टेलीग्राम चैनल से लिंक, टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, या फिर आप टेलीग्राम चैनल पर जाकर collegebook से सर्च कर सकते हो, वहाँ पे आपको सारी पीडीएफ अवेलेबल होंगी। And thank you for watching.